bollywood के अंदर साल 2024 की सबसे बड़ी पिक्चर Singham Again का फाइनल ट्रेलर आ गया। चलिए तो बताते हैं आखिर इसका ट्रेलर कैसा है, लेकिन यार उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके हमें सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। देखिए सबसे पहले तो रोहित शेट्टी ने खुद का अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया। सूर्यवंशी के बाद में Singham Again का ट्रेलर लेकर आए हैं, वो भी पूरे पाँच मिनट का। और इस पूरे ट्रेलर को देखने के बाद में मैं तो केवल एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, totally madness of Bollywood film industry. भाई साहब इतना ज़्यादा तबाहीदार ट्रेलर मैंने आज से पहले किसी भी इंडस्ट्री का नहीं देखा था। और उसके बाद में अगर इस ट्रेलर की बात की जाए तो इस ट्रेलर के अंदर किस तरीके से रामायण के इस हिस्टोरिकल एपिक को बहुत ही बेहतरीन तरीके से जोड़ा गया है पिक्चर के साथ में। पिक्चर के अंदर एक राम होता है, उनका एक भाई होता है और सीता माता होती है, और किस तरीके से रावण सीता माता को उठाकर ले जाता है। इस बेहतरीन एपिक को किस तरीके से मॉडर्न जमाने के अंदर दिखाया जाता है, ये कोई रोहित शेट्टी से सीखे। और रामायण के इस पवित्र अध्याय के अंदर जितने भी किरदार होते हैं जो कि अपनी अपनी अहम भूमिका निभाते हैं, उन सारे किरदारों को किस तरीके से संजोकर एक पिक्चर के अंदर दिखाया जाता है, ये रोहित शेट्टी ने बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन काम करके दिखाया। और उसके बाद में इस पिक्चर के अंदर जो एक्शन है ना भाई साहब, वो तो वाकई में नेक्स्ट लेवल है। जितना ज़्यादा मैंने सोचा नहीं था उससे कई गुना ज़्यादा इसके अंदर तबाहीदार एक्शन आपको देखने को मिलने वाला है। पिक्चर आने वाली है दिवाली के शुभ अवसर पर, जिस समय श्री राम जी सीता माता को लेकर अपनी पवित्र नगरी अयोध्या के अंदर पहुंचे थे। तो भाई साहब पिक्चर का टॉपिक तो सबसे ज़्यादा बेहतरीन होने वाला है और उससे भी कई गुना ज़्यादा बेहतरीन होने वाला है इस पिक्चर की स्टार कास्ट का एक्शन, जो कि सच में काफ़ी काफ़ी ज़्यादा बवालिक होने वाला है। और बवालिक एक्शन करते हुए नजर आने वाले हैं आपको bollywood के कॉप यूनिवर्स के सुपर हीरोज। और ये पहली ऐसी पिक्चर होगी जिसके अंदर सारे कॉप यूनिवर्स के सारे के सारे कॉप आपको एक साथ एक पिक्चर एक पर्दे पे नजर आने वाले। और ये चीज़ सबसे बड़ी चीज़ होने वाली दिवाली के इस शुभ अवसर पर ये पिक्चर आने वाली, जिसके लिए पर्सनली मैं तो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। इस पिक्चर की स्टार कास्ट के अंदर आपको कई सारे सुपरस्टार ऐसे तबाहीदार एक्शन करते हुए देखने को मिलने वाले जिन्होंने आज से पहले किसी भी और पिक्चर के अंदर इतना ज़्यादा ज़बरदस्त एक्शन नहीं किया होगा। और सबसे ज़्यादा बेहतरीन काम तो मुझे लगता है इस पिक्चर के अंदर अजय देवगन का, जिन्होंने श्री राम जी की भूमिका निभाते हुए अपनी धर्म पत्नी को वापस लेकर आने की जो इच्छा जाहिर करते हैं, उसके लिए कितने मुल्कों से लड़ते हैं और किस तरीके से अपनी पत्नी को अपने घर लेकर आते हैं, ये चीज़ देखने में सच में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला, वो भी इस मॉडर्न ज़माने के अंदर। भाई यही चीज़ सबसे बड़ी चीज़ होने वाली जो इस पिक्चर को नेक्स्ट लेवल लेकर जाने वाली। और इस पिक्चर को देखने के लिए पर्सनली मैं तो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो चुका हूँ इस तबाहीदार पूरे पाँच मिनट के ट्रेलर को देखने के बाद में, क्योंकि भाई साहब आज से पहले इतना तगड़ा और ज़बरदस्त ट्रेलर मैंने तो नहीं देखा था। किसी भी इंडस्ट्री के अंदर इतना तबाहीदार ट्रेलर तो नहीं बना होगा जितना कि हमारी bollywood फिल्म इंडस्ट्री के अंदर इतना तबाहीदार ट्रेलर बना है। और इस ट्रेलर को देखने के बाद में लिटरली इस पिक्चर की हाइप कहीं गुना ज़्यादा बढ़ चुकी है और काफ़ी लोग इस पिक्चर को देखने के लिए एक्साइटेड हो चुके हैं कि कैसे रोहित शेट्टी ने एक बार फिर से अपने इंडियन माइथोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए अपने सारे सुपर हीरोज़ को एकत्रित करके एक शानदार एपिक पिक्चर बनाई। भाई मैं तो सच में काफ़ी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड उस पिक्चर को देखने के लिए। और रोहित शेट्टी की इस एपिक पिक्चर के अंदर एक र्यूमर्स काफ़ी ज़्यादा viral हो रहा है, जो कि है सलमान खान का, यानी कि दबंग के चुलबुल पांडे भी इस पिक्चर के अंदर नज़र आ सकते हैं। वैसे ट्रेलर के अंदर तो उनका कोई जिक्र हुआ नहीं है, लेकिन हाँ हो सकता है कि पिक्चर के अंदर उनका एक स्पेशल अपीयरेंस हो सकता है और उसको देखने में सच में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि भाईजान जब पिक्चर के अंदर आते हैं तो भाई साहब पिक्चर सातवें आसमान पर पहुँच जाती है। तो भाई मैं तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बाकी यार इसका तबाहीदार जो ट्रेलर है ना भाई, मुझे तो सच में काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और मैं तो चाहता हूँ कि आने वाले टाइम के अंदर ऐसी ही एक्शन एडवेंचर पिक्चर बने जिसको देखकर लिटरली लोगों को कुछ ना कुछ इंस्पायर ज़रूर से मिले। बाकी यार आप लोगों ने इसका ट्रेलर देखा या नहीं, आपको इसका ये ट्रेलर कैसा लगा और वैसे आप कौन सी पिक्चर देखने जा रहे हो दिवाली के शुभ अवसर पर, कॉमेंट करके ज़रूर से बताना।